हेलो एवरीवन तो कैसे हैं आप लोग? गाइस ये वाला मेकअप स्टार्ट करने से पहले, सबसे पहले अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है वेट एंड वाइप से। कोई भी आपके पास वेट वाइप होगा, उससे अपने फेस को पूरा अच्छे से क्लीन कर लेना, कोई भी मेकअप या डस्ट पार्टिकल आपके फेस पे ना हो। उसके बाद हम करेंगे टोनर। गाइस सीटीएम करना बहुत ज़रूरी है। अगर सीटीएम आप करते हो तो आप कोई सा भी प्रोडक्ट यूज़ कर लो, कितने भी प्रोडक्ट यूज़ कर लो, आपके फेस पे कोई हार्म नहीं करेगा। उसके बाद मैंने लगाया मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र को अच्छे से ऑब्जर्व होने देंगे। काफ़ी अच्छे से मॉइस्चराइज़र ऑब्जर्व हो चुका था। उसके बाद मैंने प्राइमर लगाया था। प्राइमर जब मैं लगा रही थी तो कैमरा ऑन नहीं हुआ था, तो गाइस वो वीडियो नहीं शूट हुई है, बट मैंने प्राइमर लगाया था। देन उसके बाद मैंने लगाया है फाउंडेशन। फाउंडेशन को मैंने डॉट डॉट करके लगाया। उसके बाद मैंने अपने ब्रश से इसको अच्छे से ब्लेंड किया है। गाइस इसको मैं बहुत अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। देन उसके बाद आप देख सकते हो मेरा फेस बहुत ज़्यादा वाइट वाइट लग रहा होगा, बट ये ज़्यादा वाइट नहीं है गाइस। अभी आप देखना इसको इतने अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा और लास्ट तक आप देखना बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। तो गाइस यहाँ पे मैं अपने नेक पे, अपने ईयर पे, हर जगह मैं अपने फाउंडेशन लगा रही हूँ ताकि कुछ भी अलग अलग ना लगे। और गाइस अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करके ज़रूर जाना, बिना subscribe करे मत जाना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरा ये मेकअप कैसा लगा। तो गाइस इसके बाद मैं अपने कंसीलर पे आती हूँ। मैं कंसीलर लगाऊंगी। यहाँ पे मैं रिकोड का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ और इसको मैं कुछ इस तरह से अपने आइज़ पे और अपने चिक पे लगाती हूँ, जहाँ जहाँ मुझे अपने फेस को हाईलाइट करना होता है। तो यहाँ पे मैंने इसको अपने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैंने इसको ब्लेंड किया है, बहुत अच्छे से ब्लेंड किया है गाइस, काफ़ी अच्छे से मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से इसको ब्लेंड करने के बाद मैं इसको अब लॉक करूँगी। तो गाइस ये है शुगर का कॉम्पैक्ट, जिससे मैं अपना मेकअप लॉक करूँगी अच्छे से। पूरा मेकअप लॉक करने के बाद गाइस ये बिल्कुल भी इधर उधर नहीं होगा। और उसके बाद में आती है आइस मेकअप की बारी। तो गाइस मैंने पहले अपना बेस बना लिया था, उसके बाद मैंने आई मेकअप किया है। अगर आप चाहो तो आई मेकअप पहले भी कर सकते हो, मेरे को इजी लगता है तो मुझे जैसी आदत है मैं वैसा करती हूँ, तो मैं इसलिए आई मेकअप बाद में करती हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो इसको मैं कितने अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। आपको भी कुछ इस तरह से ब्लेंड करना है, सर्कुलर मोशन में आपको ब्लेंड करना है, बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है। उसके बाद गाइस मैं अपना दूसरा शेड पिक करूँगी। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं अभी यही न्यू शेड पे ब्लेंड कर रही हूँ। उसके बाद मेरा दूसरा शेड आता है, मैंने ब्राउन कलर का शेड लिया है गाइस। ब्राउन कलर का शेड मैं अपने आई के कॉर्नर कॉर्नर पे यूज़ करूँगी। काफ़ी अच्छे से इसको भी मैं ब्लेंड करूँगी। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ब्राउन कलर का शेड ले लिया है।
और इसको मैं अपने कॉर्नर पे, आई के कॉर्नर पे मैं इसको यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी अच्छे से इसको भी मैं सर्कुलर मोशन में ब्लेंड कर रही हूँ और एक फ्लफी ब्रश लेना है गाइस इस ब्लेंडिंग के लिए। कोई फ्लैट ब्रश यूज़ न मत करना, ब्लेंडिंग के लिए हमेशा फ्लफी ब्रश लेना जिससे कि अच्छे से ब्लेंड हो सके। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लेंड होके कुछ इस तरह से मेरा ये बेस बना है और उसके बाद हम करेंगे इसको कट क्रीज। मैंने इसको कट क्रीज करना है गाइस, इसलिए मैं अभी यहाँ यहीं ब्लेंड कर रही हूँ। उसके बाद हमारा आएगा कट क्रीज का। कट क्रीज गाइस मैं फ्लैट ब्रश से कट क्रीज कर रही हूँ और कट क्रीज बहुत ध्यान से करनी पड़ती है। अगर कट क्रीज करने के टाइम पे थोड़ा सा भी आपका प्रोडक्ट इधर उधर लग गया तो आप समझो कि आपका पूरा आई मेकअप ख़राब हो गया है। आपको फिर से दोबारा से अपना आई मेकअप करना पड़ेगा, तो इसलिए पहले ही ध्यान से। तो गाइस यहाँ पे मेरा आ, कट क्रीज बन चुका था और ये सूख चुका था और उसके बाद मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड किया। देन उसके बाद मैंने यहाँ पे शिमर लिया है, मैंने सिल्वर कलर का शिमर लिया है और इसको अपने जहाँ मैंने कट क्रीज के वहाँ प्रोडक्ट लगाया था उसके ऊपर मैं लगा रही हूँ इसको। शिमर को काफ़ी अच्छा लुक देता है। और गाइस इसको कट क्रीज करके खाली इसको ऐसे छोड़ना नहीं है, इसको अच्छे से ब्लेंड करना है, उसके साथ मर्ज करना है ताकि दोनों अलग अलग ना लगे। कट क्रीज करने के बाद बिल्कुल ऐसे मत छोड़ना, इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना ताकि ये आपस में ऐसे लगे कि कुछ अलग से ना हुआ हो। तो यहाँ पे मैं कुछ ऐसे कट क्रीज को ब्लेंड कर रही हूँ गाइस। उसके बाद आता है हमारा ग्लिटर। मैंने ये मोटा वाला ग्लिटर लिया है ताकि ये बहुत अच्छा लुक देता है, काफ़ी अच्छा लुक देता है। यहाँ पे मैंने दोनों आइज़ का अपना कर लिया है, ऑफ कैमरा मैंने दूसरे आइज़ का फटाफट मेकअप कर लिया था, आई मेकअप कर लिया था। देन उसके बाद आती है लाइनर की बारी। बिना लाइनर के गाइस आपको पता है कैसा भी आई मेकअप कर लो लेकिन बिना लाइनर के वो अधूरा ही है, तो इसलिए यहाँ पे हम लाइनर लगाएंगे। विंग वाला तो नहीं कह सकते, हाँ हल्का विंग होगा बट ज़्यादा विंग वाला लाइनर नहीं लगा रही हूँ मैं, मैं सिर्फ नॉर्मली विंग वाला लाइनर लगा रही हूँ। लाइनर के लिए गाइस मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे रिकोड का अपना जेल लाइनर यूज़ कर रही हूँ। और इसको अच्छे से गाइस मैं कोई ज़्यादा हैवी वाला लाइनर नहीं लगा रही हूँ, मतलब मोटा लाइनर नहीं लगा रही हूँ, मुझे हल्का सा पतला सा लाइनर लगाना है जो इसमें काफ़ी अच्छा लुक देगा। और गाइस मैं इसको अपना थोड़ा सा आगे से इनर कॉर्नर से निकालूंगी क्योंकि मैं ये जो फंक्शन था जहाँ मैं जा रही थी वो नाइट का फंक्शन था और नाइट हो या वैसे डे हो ये काफ़ी अच्छा लगता है। इनर कॉर्नर से अगर आप निकालते हो कोई इंडियन ड्रेस पे तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक देता है, इसलिए मैं इनर कॉर्नर से अपना लाइनर थोड़ा सा निकाल रही हूँ।
देन विंग बना रही हूँ। देन उसके बाद मैं नीचे इसको अच्छे से पूरा नीचे यही वाला मैं लाइनर लगा लूँगी, जेल लाइनर। उसके बाद जो मैंने ऊपर ब्राउन कलर का शेड लिया था उसी को नीचे पिक करके इसको अच्छे से मर्ज करूँगी, बहुत अच्छे से स्मज करूँगी गाइस इसको मैं, ताकि वो काफ़ी अच्छे से फिनिशिंग दे दे। और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी थ्रेडिंग बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ज़्यादा लाइट है। तो मैं इसके लिए काफ़ी अच्छे से मैं इसको यूज़ करती हूँ। मैं अपना ब्राउन जेल यूज़ करती हूँ आइज़ के लिए। तो इसको स्विस ब्यूटी का है ये गाइस, तो मैं इसको यूज़ करती हूँ और काफ़ी इसको अच्छे से मैं लगाना पड़ता है मुझे भी, क्योंकि चाहे वैसे भी मेकअप में अगर आपकी आईब्रो नहीं आप लगा करो ना, अपनी आईब्रो ना बनाओ तो मेकअप काफ़ी अधूरा अधूरा रहता है। तो यहाँ पे मैंने काफ़ी अच्छे से मैंने अपनी थ्रेडिंग बना ली है। मैं हल्का सा पतला सा ब्रश होता है इसका आईब्रो का, आप लोगों ने देखा भी होगा, तो उससे मैं लगा रही हूँ। यहाँ पे अपना लैशेस की बारी आती है। लैशेस मुझे ना ऐसे दोनों हाथ से पकड़ के लगाने के में अब मतलब बहुत अच्छे से लग जाता है। अगर मैं सिंगल्स ऐसे पकड़ती हूँ तो मेरे को नहीं लगता है, तो इसलिए मैं दोनों हाथों से पकड़ के ऐसे लगाती हूँ और फिर अच्छे से उसको अच्छे से प्रेस करती हूँ अंदर को, ताकि ग्लू अच्छे से पकड़ ले। तो यहाँ पे मेरा अपना आई लैशेज दोनों आइज़ में कंप्लीट हो गया है। अब आती है मेरे फेवरेट पार्ट की बारी, जो है ब्लशर। ब्लशर मैंने यहाँ पे अपने अच्छे से लगा लिया है, आप देख सकते हो। ब्लशर मैंने काफ़ी ज़्यादा मुझे, क्योंकि ब्लशर बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि जब तक रेड रेड चिक्स नहीं होते ना तो लगता ही नहीं है कि हाँ हमने मेकअप किया है। तो मैंने यहाँ पे ब्लशर खूब सारा लगा लिया है। और अब आती है बारी हमारे हाइलाइटर की। हाइलाइटर भी मुझे बहुत पसंद है लगाना, तो इसको भी मैं अच्छे से लगाती हूँ। और गाइस नाइट के फंक्शन में आपको पता है जब लाइटिंग पड़ती है और वो हाइलाइटर जो चमकता है ना तो वो अलग ही लुक देता है। तो मैंने अपने चिक बोन पे अब अच्छे से मैंने अपना हाइलाइटर यूज़ कर लिया है। मैंने अपने नोज़ पे भी और अपने फोरहेड पे भी मैंने अपना हाइलाइटर लगाया था। उसके बाद आती है गाइस लिप्स की बारी। लिप्स पे मैं अपना लिप लाइनर लगा रही हूँ। रेड कलर का मैंने लिप लाइनर लिया है। मैं कोई ज़्यादा बोल्ड वाला लिपस्टिक नहीं करूँगी, बहुत ही न्यूड रखूँगी। और गाइस यहाँ पे मैंने लिप लाइनर को लगा रही हूँ, आप देख सकते हो बिल्कुल ही एक्यूरेट लगाना है, बाहर नहीं निकालना और लिप्स अजीब लगते हैं अगर थोड़ा सा भी बाहर आ जाएगा। तो इसको मैं थोड़ा सा अपने साइड साइड से थोड़ा सा भर रही हूँ ताकि एक अच्छा सा लुक आ जाए। ये मैं बोल्ड नहीं कर रही हूँ, मैं पहले भी आपको बताया है। उसके बाद आता है गाइस न्यूड शेड की। ये जो न्यूड शेड है ना गाइस, ये ना पीचेस कलर का न्यूड शेड शेड है गाइस, ये आप देख सकते हो। इसको थोड़ा सा लेना होता है, अगर काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा तो बहुत अजीब हो जाते हैं लिप्स में, तो थोड़ा सा लगाना होता है और थोड़े से में ये बहुत अच्छे से लग जाता है। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से ये लग रहा है थोड़ा सा, तो मुझे हाथ से थोड़ा सा इसको ब्लेंड करना पड़ा और आप देख सकते हो कितना अच्छा ओम्ब्रे लिपस्टिक बन गया है। उसके बाद मैं अपना लगा रही हूँ यहाँ पे ग्लॉस, क्योंकि बिना ग्लॉस के ना थोड़ा सा लिप्स में अच्छा नहीं लगता, मैट मुझे अच्छा लगता है बट कभी कभार, लेकिन कभी शादी में ना ग्लॉसी लिप्स काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो here is my final look. तो कैसा लगा आपको मेरा लुक कमेंट करके ज़रूर बताना। और आई मेकअप अब देखिए मेरा कैसा लगा आपको ज़रूर बताना, कैसा आपको मेरा मेकअप लगा और क्या आपको कमी लगी मेरे मेकअप में वो भी मुझे बताना ज़रूर। बाय बाय ऑल क्यूटीज़। तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर।